जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में आतंकियों ने पुलिस की टीम पर हमला कर दिया। इस हमले में जम्मू कश्मीर पुलिस का एक जवान शहीद भी हो गया है। तस्वीरें आप देख सकते हैं, ये CCTV फुटेज है और जिस शख्स को गोली मारी जा रही है वो पुलिस का जवान है और पीछे से एक व्यक्ति आता है अचानक से जब ये पुलिस वाला निकलता है और उसके कंधे पर गोली मारकर वो फरार हो जाता है। तस्वीरें आप देख सकते हैं, CCTV फुटेज सामने आया है इसका। श्रीनगर में आतंकियों ने यह हत्या की है, सब इंस्पेक्टर की हत्या की गई है। जैसे ही ये सब इंस्पेक्टर बाहर निकलते हैं तुरंत उनके पीछे से एक शख्स उनकी कनपटी पर किस तरह वार करता है, गोलियां से उन पर लगातार फायरिंग करता है, उसका एक वीडियो कैद हो गया है CCTV में जो आप देख रहे हैं इस वक्त।
Srinagar में दर्जन के करीब ऐसे मॉड्यूल्स जो पिस्टल शूटिंग में या किलिंग्स में इन्वॉल्व थे, वो सारे के सारे उनका सफाया हो चुका है। जब जब पुरानी टीम का सफाया होता है, नई टीम उनकी जगह लेने की कोशिश करती है। नई टीम की भी पहचान लगभग हो गई है और जैसा मैंने कहा है, इनके खिलाफ भी कार्रवाई जल्दी की जाएगी।
आतंकियों की इस कायराना हरकत का एक CCTV वीडियो भी सामने आया है जिसमें सब इंस्पेक्टर अरशद अहमद सामने की तरफ से आए और ठीक उनके पीछे हमला करने वाला आतंकी भी पहुंच गया। तभी उसने अरशद अहमद के सिर पर गोली मार दी और एक के बाद एक कई गोलियां दाग दी। गोलियां मारने के बाद वो आतंकी वहां से भाग गया। वहां से गुजर रहे कुछ लोग घायल सब इंस्पेक्टर के पास पहुंचे और उन्होंने तुरंत उन्हें अस्पताल पहुंचाया। श्रीनगर में सब इंस्पेक्टर अरशद अहमद पर उस वक्त हमला किया गया जब वो वहीं जा रहे थे। उसी वक्त आतंकी ने पीछे से आकर उनको गोली मार दी, जिसके बाद अरशद अहमद सड़क पर गिर गए, जिसके बाद उन्हें वहां मौजूद लोगों ने संभाला और अस्पताल ले गए, जहां उन्होंने दम तोड़ दिया और वो शहीद हो गए। वहीं श्रीनगर के खानियार इलाके में आतंकी हमले में शहीद हुए अरशद अहमद का पार्थिव शरीर जैसे ही उनके घर कुपवाड़ा पहुंचा, परिवार में मातम छा गया। उनके परिवार का रो रो कर बुरा हाल हो गया। उनके घर के बाहर भी लोगों की काफी भीड़ जुट गई, जिनकी आंखें नम। जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा की तस्वीरें हैं, ये उसी जवान के घर की तस्वीरें हैं जहां पर एक विशाल जनसैलाब इस वक्त आप देख रहे हैं। ये शहीद हुए अरशद अहमद के घर घर की तस्वीरें हैं जहां पर रो रो कर अब उनके परिवार का बुरा हाल है। डर और दहशत फैलाने की कोशिश थी आतंकियों की और उसमें वो सफल भी रहे। जहां पर CCTV फुटेज इससे पहले हमने आपको दिखाया किस तरह वहां पर जानबूझकर ऐसा लग रहा था मानो प्लानिंग की गई हो। रिफत अब्दुल्ला इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं। रिफत, और क्या जानकारी निकलकर सामने आ रही है? क्या जो CCTV में जो आतंकी दिखा वो पकड़ा गया है?
देखिए, जिस तरीके से आपने देखा कि कल CCTV फुटेज भी रिलीज़ की गई इस अटैक की, और उसके बाद डीजीपी ने जो रीथ लेइंग सेरेमनी के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस जो मीडिया से बात करते हुए कहा, उन्होंने कहा कि उस शख्स को आइडेंटिफाई किया गया है जिसने ये हत्या की है। और जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि टारगेट किलिंग्स हो रही हैं, इससे पहले भी एक इंस्पेक्टर थे सीआईडी के नौगाम में, उसकी हत्या कर दी गई। इसी तरीके से दो जो हैं पुलिस कांस्टेबल थे एक बरजुला एरिया में, बागात एरिया में, और वहाँ पे अंधाधुंध उन पे फायरिंग की गई। वो फायरिंग जो है ए के फोर्टी सेवन से की गई थी, वो वो CCTV फुटेज भी जो है बरामद की गई। इसी तरीके से नौगाम एरिया में ही पिछले साल जो है दो पुलिस वालों की हत्या कर दी गई थी, वहाँ पे भी एक बंदूक बरदार ए के फोर्टी सेवन लेके आया था। तो इस तरीके से लगातार हम देख रहे हैं कि कुछ टारगेट किलिंग्स की जा रही है और कुछ जो रिस्पॉन्सिबिलिटी कबूल की है वो टीआरएफ ने की है। और टीआरएफ लगातार ये कह रही है कि जो भी पुलिस वाले एंटी मिलिटेंसी ऑपरेशंस करेंगे तो उनको वो टारगेट पे लाएंगे। और साथ ही बीजेपी के वर्करों को भी थ्रेट दिया गया। तेईस बीजेपी के वर्कर पिछले दो साल में मारे गए यहाँ पे। इसी तरीके से और पॉलिटिकल वर्कर भी जो है उनकी हत्या कर दी गई है। तो टीआरएफ ने यह कहा कि जो लोग बीजेपी ज्वाइन करेंगे या बीजेपी के लिए काम करेंगे वो उनके निशाने पे होंगे। और पुलिस वालों का भी उन्होंने कई बार स्टेटमेंट्स रिलीज़ किए और कहा कि जो भी लोग एंटी मिलिटेंसी ऑपरेशंस कर रहे हैं उनको जो है निशाने पे रखा जाएगा, उनको मार दिया जाएगा।
जी रिफत
इस तरीके की धमकियां लगातार टीआरएफ ने दी है। तो फिलहाल ये जो वाक़ा हुआ कल का, इसकी CCTV फुटेज बाकायदा सामने आई है और पिस्टल से लगातार जो है फायर कर रहा है मिलिटेंट और उसके बाद वो भाग गया है।
जी
फिलहाल जो है इस मामले में डीजीपी ने यह कहा है कि उस मिलिटेंट को आइडेंटिफाई किया गया है जिसने ये हत्या की है।
जी जी बिल्कुल, और वीडियो भी हमने इससे पहले आपको दिखाया, यानी कि पूरी कोशिश की जा रही है आतंकियों द्वारा कि लोगों के अंदर दहशत का माहौल हो। News18 और बायजूस एक बार फिर लेकर आ रहे हैं यंग जीनियस सीजन टू। अगर आप भी किसी ऐसे बच्चे को जानते हैं जिनकी उम्र तो छोटी है लेकिन काम बड़े हैं, वो बच्चे जिनका हुनर सबसे अलग है या उस बच्चे के कारनामे सबको हैरान कर देते हैं, तो उनका नाम आज ही रजिस्टर करवाएं news 18 Byju's young genius season two के लिए।
Genius, young genius.